तो ड्रक्स मामले को लेकर युवा कॉंग्रेस का प्रदिशन हो रहा है रोशनपुरा चराहे पर जग्दीज देवडा का पुतला लेकर कॉंग्रेसी पहुचे हैं तो ड्रक्स मामले के आरूपे के साथ लगाई गई है जग्दीज देवडा की तस्वीर और यह तस्वीरे आपकी टीवी स्प्रीन पर हैं जहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंजेक्शन सिरींच भी आपको दिखाई देगी युवा कॉंग्रेस कर रहे डिप्टे सियम के स्टीफे की मांग तो लगा अतार दो दिनों से स्टीफे की मांग की जा रहे ये तस्वीरे आप देख सकते हैं जग्दीस देवडा की तस्वीरे जो है कोट्सर में लगाई गई हैं आपको बता दें कि जब से डिप्टे सियम जग्दीस देवडा की तस्वीरे आप आरोपी के साथ दिखाई दी हैं के बाद से ही कॉंग्रेस ने इसके ओपर पलटवार किया है और बार बार कॉंग्रेस उनके इस्तीफे की मांग भी कर रही है तो इंजेक्शन लेकर यूवा कॉंग्रेस की नेता फिलहाल जो है प्रदर्शन कर रहे हैं तो आप ये तस्वीरे देख सकते हैं बोपाल की जहां स हैं आपको दिखा रहे हैं कि लगतार कॉंग्रेसी रोशिन पुरा चौराहे पर जगदीज देवडा का पुतला लेकर पहुचे हैं साथ ये उनके हातों में सिरींज है और लगातार ये प्रदर्शन जारी है तो इस खबर पर ज्यादर जानकारी के लिए मेरे सायोगी सुर जब से 1800 करोर रूपय से जादा का ड्रक्स जब से राजधानी भोपाल में पकड़ा गया है तब से ही लगातार कॉंग्रेस मुखारे और कॉंग्रेस लगातार आरोप लगा रही एक और आरोप इस बात का कि आखिरकार पुलिस मुख्याला से 20 किलो मीटर दूर इतना बड़ा कारोबार होता रहा वैद कारोबार होता रहा पुलिस को भनक तक नहीं लगी जबकि दिल्ली और गुजरात की टीम आकर यह पर छापा मारती है और कई आरोप यों की रफ्तार करती दूसरी और आरोप ये कि जिस तरह से एक आरोपी की तद्वीर जो है ड्रक्स मामले को लेकर जग्दीज देवरा जो की डिप्टी सिया में उनके साथ आई है तब से लगाता और कॉंग्रेस कह रही है कि पूरे प्र झाल